इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Wintogeno Cough Syrup प्राकृतिक अवयवों और पारंपरिक तरीकों का उपयोग करके तैयार की गई एक आयुर्वेदिक दवा है। सिरप सर्दी और खांसी से राहत दिला सकता है। सिरप का कोई साइड इफेक्ट नहीं है और बच्चों और वयस्कों द्वारा समान रूप से इसका उपयोग किया जा सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, सिरप सर्दी, खांसी और ब्रोंकाइटिस से राहत दिलाने में मदद कर सकता है। दो, इसमें तुलसी पात्र होता है जो सूजन को कम कर सकता है और शरीर को मुक्त कणों से बचा सकता है। तीन, इस सिरप में मौजूद अदरक में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं जो गले को आराम देने में मदद कर सकते हैं। चार, सिरप में मौजूद कपूर फेफड़ों से बलगम को बाहर निकाल सकता है और सांस लेने में मदद करता है। पाँच, अजवाइन में एंटीट्यूसिव या कोल्ड सप्रेसिंग गुण होते हैं जो सर्दी और खांसी के इलाज में मदद कर सकते हैं। छः, दालचीनी एंटीऑक्सीडेंट पॉलीफेनोल्स और प्रोएंथोसाइनिडिन से भरपूर है जो प्रतिरक्षा को स्वाभाविक रूप से बढ़ाने में मदद कर सकता है। उपयोग के लिए निर्देश: एक दो चम्मच दिन में तीन बार या चिकित्सक द्वारा निर्देशित। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।